पब्लिक की डिमांड है कि फास्ट स्टेट के अंदर में घर में क्या-क्या रखना चाहिए आपके घर के अंदर में अगर आपको हार्ट अटैक सिस्पेक्टेड है तो वाटर सॉल्यूबल तीन सो मिलिगराम की एस्परेन चबानी है यह हर घर के अंदर में होनी चाहिए उसके अलावा अगर आपको उल्टी आती है तो अपने डॉक्टर से लिखवा के डॉंपेडल डॉन डिस्पर्सिबल टैबलेट आती है 10 मिलिगराम की जो अगर आप चूस लो तो आपकी उल्टी बंद हो जाती है स्टेमिटिल की एक गोली जरूर होनी चाहिए घर में क्योंकि चक्कर आए तो स्टेमिटिल पांच मिलिग्राम की सब्लिंग्वल गोली ली जा सकते है और रस की पाउड़स घर में होने चाहिए ताकि अगर कभी किसी को डैरिया हो जाए तो 200 ml ORS is equivalent to one stool lose lost उसके अलावा एक पेन किलर घर में हमेशा होना चाहिए एक पेरासिटमॉल क्रोसीन के नाम से आता है और एक दूसरा पेन किलर मेफैनीमिक एसिड जो मेफटाल के नाम से आता है यह आप पेन हुआ तो मेफटाल मेफटाल के अंदर में पेट में ड़त का मेफटाल स्पास भी आता है कहीं पर भी पेन हो तो आप यह दवाईया रख सकते हैं इन से आपको सुबह से लेके रात तक अगर यह दवाईया आपके पास में है तो आप एमबरजंसी को मैनेज कर सकते हो लेकिन यह सारी दवाईयां प्रिस्किप्शन है आपको अपने डॉक्टर से प्रिस्किप्शन लेना होगा ताकि आप अपने घर के अंदर में रख सकें इसके अलावा आपको बीटा दिन रखना है ताकि कहीं पर भी चोट लगे तो बीटा दिन से साफ करके उसमें बीटा दिन का ओइंटमेंड लगा सकें आज ही इन चीजों को अपने घर में रखिए ताकि एमर्जेंस से टेकल की जा सकते नमस्कार